मिरा नाम है लक्ष तत्ता और आप सुन रहे हैं तुमने किसी से कभी प्यार किया है Part 18 साथ समंदर पार 8th August 1998 जगी और किरन की कॉक्टेल नाइट मैं लंडन से दिल्ली लैंड हुआ करीब दोपहर के बारा बचे I think Saturday था और मेरी अगले दिन की फ्लाइट थी वापसी की संडे रात को 9 बचे इसका मतलब था कि अगले दिन जगी और किरन की अनंतकारत सरिमेनी खतम होते ही मुझे चंदीगर से निकलना था वापस दिल्ली आने के लिए क्योंकि मंडे से मेरी नई ज़ॉब शुरू थी लंडन में जगी और किरन की शादी काफी बड़ी थी करीब पंदरा सो लोग बलाय थे और उन पंदरा सो की गेस्ट लिस्ट में भी मेरा नम नहीं था जगी और मैंने स्कूल के बाद से बात नहीं करी थे मुझे लगता था कि किरन नहीं उसे मना किया होगा मुझसे बात करने को और मेरा शक्सा ही था लेकिन जब राधा ने खत में लिखा कि वो दोनों शादी कर रहे हैं तो मैंने उसी वक्त जगी को फोन मिलाया पहले तो उसके पापा ने ही इन्वाइट कर दिया और फिर जब जगी से बात होई तो उसने सच बता दिया कि मर्जी तो किरन की है पता चला कि मेरे पेरेंट्स को तो इन्वाइट भेजा था लेकिन मुझे नहीं लेकिन फिर राधा ने किरन से कुछ बात करे और किरन ने मुझे इन्वाइट कर दिया जगी ने बताया कि मेरी फ्लाइट के साथ एक और दोस्त की फ्लाइट दिल्ली में लैंड हो रही है तो उसने हम दोनों के लिए एरपोर्ट से ही टाक्सी कराई सीधे चंदीगड की मैंने ड्यूटी फ्री से विस्की उठाई और सोचा कि उसका दोस्त चिल हुआ तो रास्ते में ही एक बॉटल खोल लेंगे चिल तो वो निकला अमन नाम था उसका अमन परीत मुझसे दो-तीन साल बड़ा था न्यूँ योग से आ रहा था जब टैक्सी में बॉटल खोली तो धीरे-धीरे पता चला कि वो सिर्फ जग्गी का दोस्त नहीं किरन का कजन भी है और क्योंकि मैं जानता था कि किरन मेरी बड़ी फैन नहीं है मैंने हमारे स्कूल की दिनों के बारे में ज़्यादा बाती नहीं करी ये अमन परीत था तो अब अमेरिकन लेकिन पीने में बिलकुल पंजाबी जब तक हम चंदीगड पहुँचे हम दोनों ने मिलके एक बॉटल खतम कर दी थी पंजाबियों की बात ही अलग होती है न हम एक खुद तो पीना अच्छा लगता है ही लेकिन दूसरे के साथ मिलके पीने में और भी मज़ाता है तो जब तक हम पहुँचे संगीत का वक्त शुरू हो चगा था हम दोनों ने जल्दी से अपने कमरे में जाकर चेंज किया और बोला कि नीचे मिलते हैं बार पे राउंड टू के लिए मेरे पीने की एक और वज़ा थी धीन और वज़ा थी पहला जग्गी इतने सालों से उससे नहीं मिला था खुश नहीं था कि हमारी दोस्ती मेरी वज़ा से तूट गई दूसरी वज़ा थी किरन जिससे मुझे अभी तक डर लगता था और तीसरी वज़ा थी रा था उसके उस खत को पढ़ने के बाद एक एक नई उलज़न सी आ गई थी एक तरफ तो मैं काफी खुश था अपनी इस नई अकेलेपन वाली जिन्दगी में लेकिन दूसरी तरफ राधा की यादे थी वो बाते थी जो हमें करीब लाई थी काफी अवर्ट किया था मैंने सब के बारे में सोचना और अब चंदी घड़ वापस आकर आधी बॉटल स्कॉच पी कर दिमाग में कुछ और आ ही नहीं रहा था पहले मैं गया जग्गी के पास उससे उसके कमरे में मिलने हम गले मिले उसके दोस्तों ने एक एक शॉट पिलाया लेकिन दो-चार मिनट बाद मैं बस ऐसे ही खड़ा रहा उसके कमरे में वो अपने दोस्तों से बातों में लग गया और और मुझे एसास हुआ कि अगर मैं अब भी राधा के साथ होता तो मैं भी इन बातों का जग्गी की जिन्दगी का हिस्सा होता लेकिन अब मैं बस एक एक गेस्ट बन कर रह गया था जग्गी के कमरे से निकला तो सोचने लगा कि शायद मैं गलत था तुम्हारा कल अगर नई कपड़े पहन कर आए नई पहचान बना कर आए तो फिर भी वो तुम्हारा कल ही है वक्त की सीड़ी से तुम वापस नहीं उतर सकते यही सब सोचकर बिना देखे चल रहा था और तभी मेरी टक्कर हुई राधा से मेरा बीता हुआ कल एक नए हरे लहंगे में हमने एक दो मिनट इधर दर की बाते करी और फिर अमनपरीत आ गया मैंने जब उन्हें इंट्रिड्यूस कराया तो दोनों हसने लगे तो तब पता चला कि अमनपरीत सिर्फ किरन का कजन नहीं है वलकि राधा का फियोन से है और आज जो सब हुआ किरन और राधा की चाल थी मुझे अपनी जगा दिखाने के लिए कोई ऐसी बात है कि पंजाबी लड़कियों से और खास तोर पर चंदीगड़की लड़कियों से कभी पंगे मत लेना होनी चाहिए मैं ये सच चान कर हसने लगा क्योंकि एक मजाक तो मैंने अपने आप से भी किया था ये सोच कर कि इतना आसान होगा ये सब पार्टी में घुसा तो ममी पापा दिख गए और इतनी तो पीली थी कि पता था कि उनको पता चल जाएगा तो बहाना बनाया कि कुछ दोस्तों से मिलके आता हूँ बार से एक ड्रिंक उठाई और एक कोना ढूणने निकल गया जहां मैं खुद के लिए सौरी फिल कर सको एक जगा मिली बार के पीछे एक लॉन में जहां मैं अकेले अपनी तनहाईयों की साथ चेर्स करके बैठ गया कुछ मिनट बाद एक लड़की आई साड़ी पहने हाथ में सिगरेट लिये मेरा असली अधूरा कल हमेशा की तरह उसने मेरी तरफ देखा नहीं तो मैंने ही कह दिया हाई माया तुम सिगरेट कब से पीने लगी मेरा नाम है लक्षतत्त और आप सुन रहे है लॉंचोरा का पॉड़कास्ट तुमने किसी से कभी प्यार किया है ये एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे बताईए इंस्टेग्राम पर और वहाँ आपको मेरी बायो लिंक में मिलेंगे मेरे और लॉंचोरा के बाकी सारे पॉड़कास्ट आज वेल आज लिंक्स तो आर ओनलाइन स्टोर जहां आप मेरे बनाए कुछ प्रोड़क्स खरीच सकते हैं तो सपोर्ट मी और माई पॉड़कास्ट प्रिया की कहानी अभी बाकी है मिलते हैं अगले एपिसोड में जिसका नाम है पार्ट नैंटीन लड़की बड़ी अंजानी है